जिला बिलासपुर के मशहूर भाखड़ा डैम और इसके आसपास बसे कई गाँवों में पिछले दिनों तेज बारिश के कारण हुए भारी भूस्खलन के कारण पानी की पाइपें टूटने से लगभग 15 दिनों से पीने वाले पानी की बूंद बूंद के लिए लोग तरस रहे हैं। गाँव के लोग नालों का गंदा पानी उपयोग में ला रहे हैं। भाखड़ा बाँध के नजदीक बसे गाँव के लोगों का कहना है कि पिछले दिनों हुई भारी बारिश के कारण बाँध के पास बनी चेक पोस्ट के पास पहाड़ टूटने के कारण पूरा रास्ता बंद हो गया था। बीएमबी प्रशासन ने एक हफ्ते के बाद रास्ता तो साफ कर दिया, पर हिमाचल प्रशासन अपना सहयोग देने में नाकाम रहा। पहाड़ खिसकने के कारण गाँव भाखड़ा, खुलमी, सुलहा, डोरियाँ, खाल को जाने वाली पाइपें टूट गई हैं, जिस कारण पिछले पंद्रह दिनों से इन्हें गाँव की पानी की सप्लाई बिल्कुल बंद है और लोगों को भारी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। गाँव के लोग नालों का गंदा पानी उपयोग में ला रहे हैं। स्कूलों के बच्चे भी इन्हीं नालों का पानी पी रहे हैं। इसी दूषित पानी के कारण कई भयंकर बीमारियाँ फैलने का खतरा बना हुआ है।
दिक्कत तो बहुत है सर, यहाँ भाखड़ा का जो फर्स्ट बैरियल था सतारह सौ आर के नाम से, वहाँ बहुत स्लाइडिंग हुई हैवी, जिसकी वजह से पानी की जो पाइप पाइपें थी वो झील में पहुँच गई, नीचे खराब हो गई, टूट गई। और तकरीबन पंद्रह दिन हो गए हमारे गाँव में पानी नहीं आ रहा है। तीन चार पंचायतें पंचायतों के लिए यहीं से पानी जाता है और लोग जो नालों का गंदा पानी है वो पीने के लिए मजबूर हो रहे हैं। मैं सुबह खुद अपने घर के लिए एक नाले से पाइप लगा के एक 200 लीटर का ड्रम भरा, जिससे हमारी गाय रखी हुई है, हमने उसको पा, पानी दिया। स्कूल के स्कूल के जो बच्चे हैं वो भी गंदा पानी पीने के लिए मजबूर है। कोई पूछ नहीं रहा, कोई प्रशासन नहीं, कोई हमारी मदद कर रहा है। बीबीएमबी वालों ने रोड खोल दिया, लेकिन जो मलबा है नहीं उठा रहे। वाटर सप्लाई वाले बोलते हैं ये मलबा उठेगा पाइप तब तब जुड़ेंगे।
लोगों ने कहा कि उन्हें रोजमर्रा की जरूरतों के लिए भी पानी नसीब नहीं हो पा रहा है। टूटी पाइपें गंदगी से भरी हुई हैं। गांववासियों ने कहा कि भाखड़ा बाँध निर्माण में बाँध के साथ लगते गाँवों का बड़ा योगदान रहा है। बाँध निर्माण के समय उनकी भूमि अधिग्रहित की गई थी, साथ ही उनसे वादा किया गया था कि बाँध के साथ लगते गाँवों की मूलभूत सुविधाओं का ध्यान रखा जाएगा, पर ऐसा नहीं हुआ। पहाड़ गिरने के कारण बंद रास्ते से लोगों को भारी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। लोगों ने मांग करते हुए कहा कि जब तक उनकी पाइपें ठीक नहीं करवाई जाती हैं तो उन्हें टैंकरों के माध्यम से पानी सप्लाई किया जाए। वहीं इस मुद्दे पर जेई अभिषेक ठाकुर ने कहा कि पाइपों पर मलबा हटाने के समय लग गया, अब काम शुरू कर दिया गया है और दो तीन दिन के भीतर सप्लाई शुरू कर दी जाएगी। उन्होंने कहा कि टैंकरों से पानी सप्लाई करना उनके अधिकार क्षेत्र में नहीं है।
हमारी कोई भी सुनवाई नहीं की गई है। यहाँ पर लोगों पानी पीने के लिए, पशुओं के लिए और सभी इस्तेमालों के लिए हम पानी से बिल्कुल लोग यहाँ के बिल्कुल वंचित हैं।
पानी क्यों नहीं आ रहा किस कारण बंद?
पानी यहाँ पर भाखड़ा आर एल सतारह सौ चेक पोस्ट के ऊपर हैवी स्लाइडिंग होने की वजह से यहाँ पर पाइपें टूट गई थी और पाइपें टूटने की वजह से पानी का जो था वो डिस्टर्बेंस पैदा हो गया, जिस कारण पानी नहीं आया।
डिस्कनेक्ट हो गई जगह।
मेरी मांग सरकार के आगे यही आग्रह है कि इस समस्या का जल्द से जल्द समाधान किया जाए और लोगों को पानी मिल सके।